शिखशक दिवस के आउसर पर जिले के प्राइवेट सिक्षकों का दर्द आया है सामने बीते 6 माँ से कोरोना काल के चलते बेरोजगार हुए प्राइवेट सिक्षकों ने आज जिला मुख्याले पर संखलाब बद तरीके से प्रदसन करते हुए कलेक्टर को मुख्यमंतरी के नाम ग्यापन देने के लिए अभियान चलाया कलेक्टर के नम मिलने पर कलेक्टर कारले के सामने धरने पर भी बेट गए इस दोरान पुलिस प्रसासन प्राइवेट सिक्षकों पर गर्म होता रजर आया एवं पुलिस द्वारा उने बगेर सुचना के भीड़े कत्रित कर अंदोलन सम्मंदी मामले पर फटकार भी लगाई प्राइवेट सिक्षपों की माने तो बीते छे माह से कोरोना काल के चलते नीजी स्कूल बंध है और उनकी नीजी स्कूल द्वारा मिलने वाली सेलरी भी नहीं मिल पा रही है जिस वैसे उनकी आर्थिक हालत बूरी तरह से अब लड़कडा रही है गर का ख़ट चलाने तक के उनको लाले पड़ रहे हैं ऐसे में सासन प्रसासन तो छोड़िये जिन नीजी स्कूल संचालकों ने हमारी मेहनत के पिछे पढ़ाई के नाम छातरों के परेजनों से मोटी फीस वसुली उन्होंने भी इस दोर में सूध नहीं लिए हम भी राष्ट के निर्माता है और पूरे जिले में हजारों की संख् हम भी पाइटियों को वोट देते हैं कभी हमने वोटों को लेकर सोधा भी नहीं किया आज इस बुरे दोर में हम प्रसासन की ओर देख रहे हैं और मदद की गोहार लगा रहे हैं शिक्षक दिवस के पावन अउसर पर निजी शिक्षकों का यह दर्द वाकई में समाज और उनका उप्योग करने वाली संस्ताओं को बहुत कुछ संदेश देता है आप देखना होगा कि प्रसासन इस गुरु जनों की मदद कर पाता है या नहीं हम भारती टीचर्स एसोसियेशन की ओर से देश तधा प्रदेश के समस्त प्राइवेट की समस्याओं को आज उठा रहे हमने लगातार माननी मुख्यमंत्री जी के नाम क्यापन दिया और मांग कि की हम प्राइवेट程 शिक्षकों की समस्याओं का निवारण किया जाए तेक के लिए भी नहीं बच्चा है घर्जे में डूब गया है मकान का खिरा है नहीं भर पारा है बच्चे को भूद खिलाने तक के पैसे भी है और बहुत ही इस्टिती धाइनी है क्योंकि आप लोगों ने देखा होगा कि हम कभी सड़कों पर नहीं उतर है हमने जैसे जैसे कि प्रशा संका है वो तो उचित था क्योंकि बच्चों की सुरक्षा जरूरी है हुमारे भी जरूरी है जिन्तों कैंले वहां पर काम करने वाले जो शेशक होते सदरै किसे चलेगा और उनका परिवार केसे चलेगा क्योंकि कहने को तो हम राष्ट धिर्माता है और प्राइवेट शिक्षा को है 80% भार उठाते हैं शिक्षा का सबसे ज़्यादा काम हम करते पान लियेडी इतनी संख्या में गौर्णमेंट टीचर अगर रखती सरकार तो उनको वो सेलरी नहीं दे पाती हम सरकार का खरवोर उप्या वचा रहे हैं किन्तु सरकार ने जब हम पर विपत्ती आई तब कोई संख्यान नहीं लिया सभी वर्ग को कही ने कही राहत कोईश्टे राहत राष्य प्रदान की गई पर प्राइवेट शीच्छक वो भूब है जादा भी हो सकती है और उनका अगर परिवार माने तो पचास हजार की संक्या हम पूरे जिले से मान सकते हैं और यह पचास हजार यदि आप लोग हमें वोड बेंक के रूप में गिनते हैं तो वोट बेंक कर समझिए या आप राश्च्र जिर्मातर वोट बेंक कर समझना चाहते हैं और उमारी हायता करना चाहते किसी वोप्रकार से क्योंकि आश ।ब कर्गों सकता कहां का प्र syringe नहीं कि डिखा या कि जेल में हम अपने परिवार सहीद हमारे अपको डाल दीजिए जिससे हम क्या जेल में रहकर कम से कम दो वक्त की रोटी खा सकें और वहाँ पे भी हम फ्री में नहीं खाएंगे हम आके केदी होगा कुछ ने कुछ